तो which of the following measured after the immunization to check the prevention of hepatitis B? यदि किसी patient को या किसी person को hepatitis B का immunization हुआ है immunization हुआ है मतलब hepatitis B के infection को रोकने के लिए vaccine लगाया गया तो यदि किसी patient को या person को hepatitis B का vaccine लगाया गया है तो उस vaccine को लगाया गया तो vaccine काम कर रहा है यह नहीं कर रहा है उसको जाच करने के लिए आप जो हैं नीचे दिये गया पैरामेटर में से कौंसा पैरामेटर को मीजर करेंगे या टेस्ट करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि हां उस पेसेंट को इम्मुनाइजेशन सक्सेस्पूल हुगा उस patient को vaccine लगाया है, वो proper work कर रहा है, कैसे पता करोगे, simple सा work, option पर आता हूँ, सुन लो पहले यहां से, कैसे किताबी किड़ाये check करते हैं, क्योंकि यह normally पढ़ाया गया होगा, कि अभी थोड़े पहले भी बता रहा था, कि हमारी body में, जब भी कोई antigen इंटर करता है, तो उस के अगेंस्ट हमारा immune system, जो है antibody का formation करता है, अब यदि हमारा immune system कमजूर है, जैसे अभी कोरोना का case हुआ था, तो कोरोना में क्या था, हमारा immune system काम नहीं कर रहा था, कमजूर हो गया था, तो हम क्या करते हैं, उस particular microorganism का ही एक cell, एक substance को, pathogenic substance को निकालते हैं, और निकाल करके body में डाल देते हैं, ताकि उसके against में body, चुकि वो detectable हो जागा, use amount में antibody formation कर देगा, ताकि जब next time कोई उसी same particular antigen enter करेगा, तो उसके against antibody already present होगा आपके body में, यही तो theory है vaccination की, मतलब क्या कहता है, कि जब हम जो vaccine लेते हैं, वो vaccine एक antigen होता है, और उस antigen को body में डाल देते हैं ताकि उसके against antibody पहले से बन जाए, जैसे hepatitis B का vaccination कर रहे है, तो hepatitis B का small amount of antigen डाल देगे body में, आप body धीरे धीरे जो है, उस antigen के against बहुत huge amount of antibody बना लेगा, और बना करके store करके रखे रहेगा, जैसे ही कोई अगली बार hepatitis B का virus हमारे body में आएगा, तुरांत उसके against secondo में नही है, आपको, इस hepatitis B जो अभी आया है, उसके against antibody बना देगा, और उसको मर देगा, this is the vaccination, मतलब क्या हुआ, मतलब कि जो vaccine लिये थे, वो antigen था, और vaccine लेने के बाद हमारे body produce क्या हुआ है, antibody produce क्या हुआ है, तो किसी को vaccination हुआ है, तो vaccination होने के बाद, हम कौन सा जाच उसका करना ही है, जिस्से की पता चल जा गहा है कि उसका vaccine का रहा है कि नहीं कर रहा है, उसका antibody टेश्ट करवाना पड़ेगा, क्यूंकि vaccination होगा, लिया होगा, उसके against antibody का formation होगा, अब hepatitis B की बात आई है, कि hepatitis B का vaccine लिया है, मतलब क्या, मतलब क्या, मतलब की body में hepatitis B का antigen लिया हुआ ह तो इस option में hepatitis B का ही antibody होना चाहिए वही correct होगा, आप option देखते हैं, है न किताब से बाहर की चीज, खोपड़ी पर दिमाग लगाने वाले चीज, कहीं किताब मैं इसा थोड़ी लिखा, आपको बताएगा, नोर्स रटने से थोड़ी यह मिल जाएगा, MC कुछ के question माने से वही correct answer होगा, आप्शन नमर B है anti-HB SAG, क्या लिया था, hepatitis B का antigen, hepatitis B के पढ़ाया हूँ, उसे most prominent antigen, hepatitis B का surface antigen होता है, मतलब body में क्या डाला था हमने, hepatitis B AZ डाला था, hepatitis B surface antigen डाला था, तो अब body में क्या produce होगा, hepatitis B surface antigen का antibody produce होगा, और उसी को detect करेंगे, तो इसको क्या B surface antigen, यानि कि anti-HB SAG, अब उसके body में क्या हम detect करेंगे, anti-HB SAG detect करेंगे, HBS SAG है, मतलब कि antigen है, और anti लग गया, मतलब कि antibody होगा, तो that means कि अब उसकी body में क्या produce होगा, सर, उसके body में यह वाला antibody produce होगा, इस questions का correct answer होगया, option number B, anti-HB SAG, यही तो इसका surface antigen के क्या antibody होगया जहाँ anti पहले लग गया, तो समझ जो antibody है, option number C है HBS SAG, यह तो wrong हो जाएगा, यही तो हमने डाला था उसका सरीर में, और फिर उसी को check करेंगे, नहीं न, जो antigen डाला उसके antibody होगया, और option number D है HPEG, hepatitis B, hepatitis E antigen, hepatitis B का envelop antigen, detect करने के लिए बोल रहा है, HPEG का मतलब क्या है, hepatitis hepatitis B, envelop E से envelop antigen, और A से surface antigen, तो surface antigen जैसा कि मैं, hepatitis B पढ़ा रहा रहा था, तो बताया था, तो यानि कि डाले था surface antigen और test envelope थोड़ी करेंगे, envelop का नहीं करेंगे, और envelop का भी तो करते, अगर antibody रहता तो, यह क्या है, hepatitis B, envelop antigen, डाले भी antigen थे, check भी करेंगे antigen है, नहीं न, यह दोनों antigen है, यह दोनों के दोनों क्या हुआ, hepatitis B का antigen है, और A तो type of antigen है, category, तो correct answer कौन सा हो गया, option number B, दिमांग लगा का छाटा क्या एस answer,